तो आज हम बात करने वाले हैं साइंस क्लास एट चैप्टर वन की बात, जिसका नाम है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जानेंगे क्रॉप क्या होता है, फिर क्रॉप का प्रोडक्शन कैसे होता है, उसके बाद हम उसका मैनेजमेंट कैसे करते हैं। तो एक फील्ड पर, ठीक है, सेम फील्ड पर जब आप कोई एक एक कोई भी एक प्लांट है उसका जब बहुत सारा नंबर जब सेम फील्ड पर लगाते हैं तो वो आपका क्रॉप कहलाता है, ठीक है। और उस क्रॉप के प्रोडक्शन के लिए, मतलब उसका जब अच्छा क्वांटिटी में हमको उसका प्रोडक्शन मिले, तो इसके लिए हम क्या-क्या प्रैक्टिसेस करते हैं, तो हम कैसे उसको मैनेज करेंगे कि मेरा प्रोडक्शन बहुत अच्छा है, तो ये हमारा हो जाता है मैनेजमेंट। तो आइए चैप्टर के स्टार्ट करते हैं। Paheli and Boojho went to their uncle's house during the summer vacation. गर्मियों की छुट्टी में पहेली और बूझो जो है वो अपने अंकल के घर पर जाते हैं। उनके अंकल जो होते हैं वो फार्मर होते हैं। One day they saw some tools like khurpi, sickle, shovel, plough in the field. एक दिन क्या हुआ कि वो लोग, अ, अंकल के जो घर गए थे, तो अंकल तो उनके फार्मर है, तो फार्मर के पास क्या-क्या हो सकता है, खुरपी होगा, हंसुआ होगा जिसको सिकल बोलते हैं, प्लॉ मतलब वो जो हल जोतने वाला होता है, सोवेल भी उसी टाइप का होता है, हल जोतने टाइप का। वो अंकल के फील्ड में वो लोग देखे। You have learn that all living organism require food. आपने अभी तक ये पढ़ा होगा कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हुए वो आपका फूड रिक्वायर करते हैं। तो प्लांट जो होते हैं वो अपना खाना खुद बना सकते हैं, लेकिन एनिमल के केस में ऐसा नहीं होता है। तो can you recall how green plant synthesize their own food? तो आपको पता होगा कि प्लांट क्यों अपना खाना खुद बना लेते हैं, तो इसलिए बना पाते हैं क्योंकि उनके लीफ में क्या होता है, क्लोरोफिल होता है, वो एक पिगमेंट है। वो क्लोरोफिल पिगमेंट हमारे ह्यूमन में या एनिमल में नहीं होता, इसलिए एनिमल या ह्यूमन नहीं बना पाता है खाना। तो animal including human can not make their own food, so where do animal get food from? तो बोला कि जब ये एनिमल अपना खाना खुद नहीं बनाएगा तो फिर इसको खाना कैसे मिलेगा। तो first of all why do we have to eat food? हमें खाने की ज़रूरत क्या है? तो हमें एनर्जी का ज़रूरत है। जब हमारे पास एनर्जी होगा तब हम अपने बॉडी का जितना भी फंक्शन होता है, मेटाबॉलिक फंक्शन, वो सारे हम कर पाएँगे। जैसे you have already know that the energy from the food is utilized by the organism for carrying out their various body function, जैसे डाइजेशन। जैसे कि खाना, अ, जब डाइजेस्ट होता है तो वो सिंपलर फॉर्म में ब्रेक डाउन होता है, छोटे-छोटे फॉर्म में टूटता है, फिर वो ग्लूकोज के फॉर्म में हो जाता है, फिर उसको सेल अपने पास स्टोर करके रख लेता है। फिर सेल को जब एनर्जी की ज़रूरत होती है, जब उसके पास ऑक्सीजन आता है तो फिर वो ग्लूकोज ब्रेक डाउन होता है और फिर एनर्जी हमें मिल जाता है। Respiration, excretion, we get our food from plant और एनिमल और बोथ। हमारा जो फूड है हम प्लांट से भी ले सकते हैं, एनिमल से भी ले सकते हैं। In order to provide food on a large population, regular production Proper management and distribution of food is necessary. जब लार्ज पॉपुलेशन को, बहुत बड़े पॉपुलेशन को जब हमको फूड देने की ज़रूरत होती है तो हमें कैसा, कैसे प्रोडक्शन करना पड़ेगा? तो रेगुलर प्रोडक्शन करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि अभी हम प्रोडक्शन इतना कर लिया और अगले साल बहुत प्रोडक्शन कम हुआ तो उस टाइम में लोग जो पॉपुलेशन वो क्या खाएगा। इसलिए जो हमारा प्रोडक्शन है वो रेगुलर होना चाहिए, ठीक है। उसके लिए हमें प्रॉपर मैनेजमेंट करना पड़ेगा कि हम कैसा मैनेजमेंट को अपना रहे हैं, कैसा तरीका को अपना रहे हैं कि मेरा जो फूड आ रहा है वो अच्छा होना चाहिए। तो मैनेजमेंट भी हमारा प्रॉपर होना चाहिए। फूड का डिस्ट्रीब्यूशन भी कैसा होना चाहिए, ज़रूरी होना चाहिए ताकि सब लोगों को फूड मिल सके, सब लोग सर्वाइव कर सके। तो अब एक आता है एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। इसमें एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस का मतलब होता है कि जब हम कोई भी पौधा को जब हम फील्ड पर लगाते हैं तो फील्ड पर लगाने से पहले हम फील्ड को पहले क्या करते हैं, उसका टीलेज करते हैं। टीलेज मतलब जुताई, पहले खेत को जोत देते हैं, ठीक है। उसका फिजिकल मैनिपुलेशन करते हैं, यानी कि जो सॉइल है उसका जो ऊपर की सॉइल है उसको हल्का नीचे में, नीचे वाले को ऊपर में टर्निंग ऑफ सॉइल करते हैं। तो वहाँ से लेकर क्रॉप के हार्वेस्टिंग, हार्वेस्टिंग मतलब कटाई, जब क्रॉप मेरा मैच्योर हो जाता है तो उसके बाद हम उसको कट कर लेते हैं। कटाई से लेकर फिर कट करने के बाद हम क्या करते हैं, स्टोर करके रख लेते हैं कि हम उसको बाद में यूज कर सके। तो लैंड प्रिपरेशन से लेके क्रॉप के स्टोरिंग तक के जितने भी प्रोसेस आते हैं इस बीच में, जिस इस दौरान में जितने भी प्रोसेस आपके आएंगे वो सब आप एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, ठीक है। तो एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस इसमें थोड़ा सा हिस्ट्री दिया है कि कब से ये शुरू किया गया एग्रीकल्चर करना। तो till ten thousand BC, BC का मतलब होता है कि ईसा मसीह के जन्म के दस हजार पहले, दस हजार साल पहले, ठीक है। People from nomadic they were wandering in groups from place to place in search of food and shelter. उस समय के जो लोग थे वो क्या होते, एक जगह से दूसरे जगह पर खाने के लिए और रहने के लिए एक जगह से दूसरे जगह पर क्या जाते रहते थे, ट्रेवल करते रहते थे, ठीक है। उस समय के लोग जो थे वो कच्चा फ्रूट खाते थे और वेजिटेबल कच्चा खाते थे और उन्होंने जानवरों को पक, उनको, उनका हंटिंग करना, उनको खाने के लिए उनका हंटिंग करना शुरू कर दिया था, ठीक है। उसके बाद they could cultivate land and produce rice, wheat and other food crop. Thus was born agriculture. इस तरीके से एग्रीकल्चर का शुरुआत हुआ। कैसे? तो पहले वो लोग जानवरों को क्या करते थे, मारकर उनका हंटिंग करके उनको खाते थे, अपना अपना पेट का पेट का भरण पोषण करते थे। लेकिन धीरे धीरे वो लोग जो लैंड है उसको कैसे कल्टीवेट करें, कैसे उसको लैंड को उपजाऊ बनाएं, उस पर हम कोई चीज़ अगर बीज डालते हैं तो वो बीज बड़ा होकर हमको फूड देता है, उससे हमको एनर्जी मिलता है, ये सब बातें उनको समझ में आ गई थी। तब उन्होंने क्या किया, राइस का प्रोडक्शन किया, वीट का प्रोडक्शन किया और बहुत सारे जितने भी फूड क्रॉप है उनको उन्होंने प्रोड्यूस किया। तो इस तरीके से एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई। When plants of the same kind, अब क्रॉप जो मैं बताई हूँ वही यहाँ पर आपका लिखा हुआ है। When plants of same kind are grown and cultivate at one place on a large scale, जब बहुत बड़े पैमाने पर किसी एक प्लेस पर, एक फील्ड पर, एक ग्राउंड पर जब सेम तरह के, एक ही तरह के प्लांट जब बहुत ज़्यादा अमाउंट में जब ग्रो किए जाते हैं तब उसको हम लोग कहते हैं क्रॉप कहते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के तर, एग्जाम्पल के लिए देखो यहाँ पर लिखा है कि crop of wheat means that all the plants grown in a field are that of wheat. Wheat अगर हम वीट क्रॉप बोलते हैं तो अगर कोई फील्ड है, जैसे मान लो कि ये फील्ड है, तो इस फील्ड पर जितने भी जो भी प्लांट लगे होंगे वो सारे के सारे मेरे वीट के होने चाहिए, मतलब गेहूं के सारे प्लांट होने चाहिए, तब हम इसको गेहूं का क्रॉप कहेंगे, वीट क्रॉप कहेंगे। ठीक है। You already know that crops are of different types like cereals, vegetables and fruit. वो रहे क्रॉप्स जो होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं, जैसे सीरियल्स। सीरियल्स में आपके क्या क्या आ जाते हैं, जैसे कि आपका राइस हो गया, वीट हो गया, आ, मेज भी आ सकता है आपका इसमें, उसके बाद जौ, मूंग, ये सब जितने आ जाते हैं आपके सीरियल्स हो गए। वेजिटेबल्स मतलब सब्जियां, जो हम लोग सब्जी खाते हैं जैसे कि बैगन, सेम और भिंडी, ये सब आपके वेजिटेबल्स आ गए। फ्रूट तो आप सब जानते ही होंगे, गुआवा हो गया, मैंगो हो गया, लीची हो गया, बहुत सारे हैं। These can be classified on the basis of season. तो ये जो सारे सीरियल्स है, वेजिटेबल्स है या फ्रूट्स हैं, इन सबको सीजन के आधार पे इनको बांटा गया है। ठीक है, classified on the basis of season in which they grow. तो सीजन के आधार पे, तो हमारे इंडिया में मेनली कैसा सीजन होता है, तो बहुत ठंडा एरिया होगा, कोई जो होगा थोड़ा नॉर्मल होगा, कोई ऐसा एरिया होगा जो बहुत ही वार्म होगा, बहुत वहाँ पे गर्मी होगी। तो जो जम्मू कश्मीर आपका आता है वो बहुत ही ठंडे एरिया में आता है, तो ठंडे एरिया में आप क्या कहेंगे उसको कि वो टेम्परेट है। तो India is a vast country, the climatic condition like temperature, humidity and rainfall vary from one region to another. बोल रहे हैं कि इंडिया जो है वो हमारा बहुत बड़ा एक कंट्री है। ठीक है, यहाँ पर जो क्लाइमेटिक कंडीशंस जो है, क्लाइमेट मतलब कि ऐसा यहाँ पर कैसा रेन रेनफॉल है आपका, प्रिसिपिटेशन कैसा है, सनलाइट कितना आ रहा है, टेम्परेचर कितना है, ये सब आपका क्लाइमेटिक कंडीशन जो होता है, जैसे कि देखो यहाँ पे टेम्परेचर हो गया, ह्यूमिडिटी हो गया, रेनफॉल, ये एक जगह से दूसरे जगह पर वेरी करते रहता है। तो इसके अकॉर्डिंग हम जो भी क्रॉप लगाते हैं वो क्लाइमेट के अकॉर्डिंग लगाते हैं। तो there is a rich Variety of crop grown in different parts of country. तो हमारे जो हमारे जो कंट्री है इसके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में डिफरेंट डिफरेंट तरह के क्या होता है क्रॉप का हम लोग क्रॉप लगाते हैं, क्योंकि वहाँ का क्लाइमेट जो होता है वो चेंज करते रहता है। तो तीन तरह के मेनली हमारा जो क्रॉप लगता है वो मेनली हमारा तीन तरह का क्रॉप होता है। एक क्रॉप होता है जो हम लोग बरसात के टाइम में लगाते हैं, रेनी सीजन में लगाते हैं, जिसको बरसात के टाइम में कहते हैं उसको हम लोग खरीफ क्रॉप कहते हैं, ठीक है। दूसरा क्रॉप आपका होता है रबी क्रॉप। ये रबी क्रॉप आपका होता है जो ठंडे में लगाया जाता है, तो कोल्ड क्रॉप इसको कहते हैं, रबी क्रॉप कहते हैं, ठीक है। तीसरा क्रॉप आपका ये आता है कि जो समर के टाइम में लगता है, जिसको जैद क्रॉप कहते हैं। वो आपके बुक में नहीं है, पर आप जान लो कि मेनली तीन तरह के सीजन होते हैं जिसमें तीन तरह के हम क्रॉप लगाते हैं। पहला होता है खरीफ क्रॉप, दूसरा होता है रबी क्रॉप जो ठंडे में लगाते हैं, और तीसरा होता है जैद क्रॉप जिसको हम लोग गर्मियों के टाइम में लगाते हैं। जैसे अब हम अभी जो हम खेती करेंगे, अभी हम जो क्रॉप लगाएंगे वो हमारा जैद क्रॉप होगा। तो जैद क्रॉप में गर्मियों के टाइम में हम लोग क्या-क्या लगा सकते हैं, जैसे कि आपका मूंग हो गया, ठीक है। उसके बाद अब देखो यहाँ पर इसमें लिखा क्या है, तो kharif crop, the crop which are sown in the rainy season are called the kharif crop. Kharif crop आपका वो होता है जो बरसात के टाइम में लगाया जाता है। The rainy season in India is generally from June to September. तो रेनी सीजन कब से कब होता है, तो जून से लेकर सितंबर तक आपका रेनी सीजन होता है। तो जून में हम लोग इस खरीफ क्रॉप को हम लोग लगाते हैं। तो खरीफ क्रॉप मतलब, तो इसमें क्या क्या आ जाता है, खरीफ क्रॉप है मतलब क्या होगा, बारिश होगी, ठीक है, तो पानी की बहुत ज़्यादा उसमें ज़रूरत होगी। तो पैडी, जब हम लोग धान को लगाते हैं उसमें पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। मेज, मेज देखो, मेज जो होता है वो ज़्यादा पानी टॉलरेट नहीं कर पाता, लेकिन इसका हाइब्रिड आता है, जो मेज अब, अब का जो मेज है, जो हाइब्रिड आता है वो आपका तीनों सीजन में लग जाता है। जैसे कि आपका गर्मी के टाइम में भी लग सकता है, कोल्ड के टाइम में भी लग सकता है और रेनी सीजन में भी लग सकता है, ठीक है। आता है आपका सोयाबीन, ग्राउंड नट और कॉटन, ये सब आपके क्या है, खरीफ क्रॉप है। ये सारा एग्जाम्पल आप लोग याद रखना। अब आता है rabi crop. The crops grown in the winter season are called rabi crop. जो ठंडे के टाइम में जो हम लोग क्रॉप को लगाते हैं और वो बड़ा होता है उसको हम लोग कहते हैं rabi crop. Their time period is generally from October to March. October में हम लोग मेनली रबी क्रॉप को लगाते हैं और वो मार्च आते आते तक वो मैच्योर हो जाता है। उसके बाद हम लोग मार्च में हार्वेस्टिंग उसका कर लेते हैं। जैसे कि वीट ठंडे के टाइम में लगा था, अब वो वीट जो है वो मैच्योर हो चुका है, वो अब हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है। अब वो वीट का क्या हम लोग क्या कर रहे हैं, हार्वेस्टिंग कर रहे हैं, उसको हम लोग कट कर रहे हैं, ठीक है। इसका एग्जाम्पल है वीट हो गया, ग्राम हो गया, पी, चना, पी, मटर, मस्टर्ड, लिनसीड, मसूर, ये सब हम लोग रबी क्रॉप आपका आ गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या है, basic practices of the crop production. Crop production के लिए क्या क्या प्रैक्टिसेस होने चाहिए, तो अभी मैं बताई एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस क्या क्या होते हैं, तो बेसिक प्रैक्टिसेस वही हो गए। तो सबसे पहले हम लोग लैंड को तैयार करेंगे, लैंड प्रिपरेशन करेंगे, मतलब लैंड की जुताई करेंगे, उसमें प्रॉपर जो पोर्स होते हैं, देखो सॉइल होता है तो सॉइल में पोर होते हैं, छिद्र होते हैं, ठीक है। उसी छिद्र में आपका वाटर होता है, दो, जैसे कि एक पोर हो गया, दो पोर हो गया, उसके बीच में क्या होगा, वाटर, वाटर होंगे, एयर होंगे, ये सब उसमें रहते हैं। तो ये जब वाटर और एयर जब प्रॉपर अमाउंट में आपके सॉइल में है तो वो प्रोडक्टिविटी को बढ़ाते हैं, ठीक है। तो लैंड प्रिपरेशन हम लोग करते हैं, तो मिट्टी को क्या करते हैं, उसमें टर्निंग करते हैं, अप टू डाउन करते हैं, डाउन टू अप करते हैं, तो इससे सॉइल का फर्टिलिटी बढ़ता है, उसका वाटर होल्डिंग कैपेसिटी मतलब कि पानी को पकड़ के रखने का कैपेसिटी वो बढ़ता है, ठीक है। सॉइल में जो बल्क डेंसिटी होता है, मतलब कॉम्पैक्शन होता है, अगर जब एकदम क्रिस्टल्स जो बने होते हैं सॉइल के, जब जुताई नहीं होती तो सॉइल कैसा होता है, एकदम कड़ा होता है, बड़ा बड़ा ऐसे एकदम क्लॉट्स उसके होते हैं, बड़े बड़े एग्रीगेट्स जो बहुत बड़े बड़े बने होते हैं, तो उसको हम लोग ब्रेक करते हैं, ठीक है। ये सॉइल के प्रोडक्टिव प्रोडक्टिविटी को बढ़ाता है। जैसे कि देखो यहाँ लिखा है, cultivation of crop involves the several activities undertaken by farmers over a period of time. Cultivation of crop मतलब कि वही क्रॉप को लैंड से लेके हार्वेस्टिंग तक में क्या क्या बहुत सारे ऐसे स्टेप्स आते हैं, बहुत सारे एक्टिविटीज आते हैं जो फार्मर को करना पड़ता है। You may find that these activities are similar to this, uh, to those carried out by the gardener और even by you when you grow ornamental plants in your house. जैसे कि आप भी जब अपने आपका जो गार्डन होगा तो गार्डन में आप जो भी जैसे पौधा को कोई लगाते होगे, उसको सिंचाई करते होगे, उसमें पानी डालते होगे, उसमें जो जो उसके लिए न्यूट्रिएंट चाहिए होता है वो न्यूट्रिएंट आप देते होगे, तो ये सारा जो प्रोसेस है वो सिमिलर है उस फार्मर के, जो भी वो फार्मर जो भी स्टेप कर, जो भी काम करता होगा क्रॉप के प्रोडक्शन के लिए, तो इससे सारा सिमिलर है। जैसे कि इसको हम लोग क्या कहते हैं, देखो एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, तो ये सारा आप पहले आप भी करते होगे। तो पहले सॉइल को क्या करते हो, सॉइल का प्रिपरेशन मतलब लैंड का प्रिपरेशन करते होगे, उसके बाद सीड का सिलेक्शन करते होगे कौन सा सीड हमको लगाना है। जैसे कि आप वैसा सीड लोगे जो कि अच्छा प्रोडक्टिविटी दे, उसका क्वालिटी अच्छा हो, तो सीड का आप सिलेक्शन करते हो। उसके बाद जब आप सीड ले लिए, फिर आप उसको क्या करते हो, उसमें भी आप देखते हो कि इसमें से कौन सा सीड जो है वो ख़राब है, कौन सा सीड इफेक्टिव है, हेल्दी है, तो हेल्दी सीड को आप लेते हो। तो उसके लिए आप क्या करते हो कि जैसे कोई बकेट है या फिर कहीं भी टब है, उसमें पानी आप रख दो, उसमें सीड को डाल दो, तो सीड जो हेल्दी होगा वो उसके बॉटम पर चला जाएगा और जो हेल्दी नहीं होगा, जो डिफेक्टिव होगा, वो सीड के सीड जो है वो पानी के सरफेस पर फ्लोट करता रहेगा। तो जो सरफेस पर सीड फ्लोट करेगा उसको हम लोग हटा देंगे क्योंकि वो अनइफेक्टिव है, वो ग्रोथ नहीं कर पाएगा। तो इस तरीके से हेल्दी सीड का सिलेक्शन होता है। उसके बाद हम सीड ले लिए, फिर हम उसको ग्राउंड में लगाते हैं, सोइंग करते हैं। सोइंग मतलब सीड को ग्राउंड में लगाना, उसको बोना, जिसको हिंदी में लोग क्या कहते हैं, वही बोना। तो देखो सोइंग हो गया। जब हम लोग सो कर दिए, सीड को लगा दिए, उसके बाद क्या करेंगे, उसमें हम लोग फर्टिलाइज़र या मैन्योर का हम लोग उसमें एडिशन करते हैं। तो फर्टिलाइज़र या मैन्योर क्या करते हैं, तो फर्टिलाइज़र और मैन्योर जो होते हैं वो मेनली हमारा सीड को या प्लांट को न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो सीड के, सीड के ग्रोथ के लिए जो न्यूट्रिएंट चाहिए वो मैन्योर या फर्टिलाइज़र देते हैं। तो मैन्योर क्या होता है, फर्टिलाइज़र क्या होता है? तो मैन्योर जो होता है ये आपका ऑर्गेनिक चीज़ हो गया। अगर आप मैन्योर डालते हो तो इससे ना ही प्लांट को कोई प्रॉब्लम होगा, ना ही प्लांट जब बड़ा होगा तो उसके बाद हम प्लांट से जो भी प्रोडक्ट हम लेंगे, ह्यूमन लेगा या कोई एनिमल लेगा, तो उस एनिमल या ह्यूमन को भी कोई अफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। ये ऑर्गेनिक चीज़ है, ये नेचुरल चीज़ है मैन्योर। वहीं फर्टिलाइज़र आपका ये है, ये आपका केमिकल चीज़ है। ये कुछ देर के लिए प्लांट को बहुत अच्छा, प्लांट में जब आप फर्टिलाइज़र डालते हो तो प्लांट बहुत अच्छा प्रोडक्शन कर सकता है, प्लांट में बहुत अच्छा ग्रोथ होगा। लेकिन जब प्लांट का जो प्रोडक्ट आएगा जिसको हम लेंगे तो हमारे शरीर में ये बहुत तरह का, बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरह का क्या कर सकता है, प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, डिजीज कॉज कर सकता है। आजकल बहुत सारे, एक छोटा सा बच्चा भी है और वो, उसको शुगर का प्रॉब्लम हो जा रहा है, उसके बाद कैंसर हो रहा है, बहुत बहुत बड़ी बड़ी तरह के बीमारियाँ आ रही हैं। तो ये सब फर्टिलाइज़र का एक्सेसिव यूज की वजह से। तो हमें क्या करना चाहिए, फर्टिलाइज़र की जगह पे हमें मैन्योर को यूज करना चाहिए, ऑर्गेनिक चीज़ को यूज करना चाहिए, ना कि इस केमिकल चीज़ को यूज करना चाहिए। अब आपका आता है इरिगेशन। जब आप मैन्योर डाल दिए, फर्टिलाइज़र डाल दिए, तो उस, उसके डालने के बाद हमको पानी देने की ज़रूरत होती है, सिंचाई करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो फर्टिलाइज़र हमेशा याद रखना, मैन्योर या फर्टिलाइज़र डालने के बाद हम इरिगेशन करते हैं, मतलब पानी डालते हैं खेत में, ठीक है। उसके बाद जब हम इरिगेट कर दिए तो इरिगेट करने के बाद देखो प्लांट को क्या हो गया कि उसको न्यूट्रिएंट भी मिल गया, न्यूट्रिएंट के साथ साथ उसको वाटर भी मिल गया, उसका एकदम खाना जो है एकदम रेडी है। तो जब खाना रेडी है तो प्लांट ग्रो करेगा। तो प्लांट के आसपास अगर कोई और भी डिफरेंट डिफरेंट तरह का जो अनवांटेड प्लांट है, अगर वो, उस, वो उसका भी वहाँ पर सीड प्रेजेंट है पहले से, तो उस न्यूट्रिएंट की वजह से वो भी ग्रो करने लगेगा। तो जो अनवांटेड प्लांट होते हैं उसको हम लोग वीड्स बोलते हैं, जो अनडिजायरेबल होते हैं, जिसको, जिस प्लांट की हमको ज़रूरत नहीं है वहाँ पर वो प्लांट अगर ग्रो कर जाए तो हमें उस, तो हम उसको वीड कहेंगे। जैसे कि मेरा खेत जो है वो गेहूँ का है, ठीक है, मेरा फील्ड जो है गेहूँ का है। अगर उस गेहूँ के फील्ड पर कहीं से अगर चना ग्रो कर गया है तो उस गेहूँ के लिए वो चना क्या होगा? वीड का काम करेगा। उसको हम लोग क्या कहेंगे? वीड कहेंगे। क्योंकि वीड क्या है? वहाँ गेहूँ के लिए वो अनडिजायरेबल प्लांट है। मतलब डिजायरेबल मतलब क्या? जो हमको नहीं चाहिए, जो मेरा डिमांड नहीं है, वो प्लांट अगर ग्रो कर रहा है तो और कैसे जगह पे? तो आउट ऑफ़ प्लेस और आउट ऑफ़ टाइम मतलब कि वो उसका जगह नहीं है ग्रो करने का। यहाँ पर वीट का ग्रो करने का जगह है, हम वीट को ग्रो करा रहे हैं और यहाँ पे आके चना ग्रो कर रहा है, ठीक है? और आउट ऑफ़ प्लेस और आउट ऑफ़ टाइम बिना उस टाइम पे हमको चना की ज़रूरत नहीं है तो ये आपका क्या कहलाएगा? वीड कहलाएगा। तो इरिगेशन के बाद हमको प्रोटेक्शन लेना होगा वीड से, क्योंकि अगर वीड ग्रो करेगा प्लांट के साथ साथ तो वीड की कैपेसिटी होती है कि वो प्लांट से ज़्यादा जो न्यूट्रिएंट है वो वीड अपने आप में खींच लेता है। सॉइल से वो न्यूट्रिएंट प्लांट के मुकाबले ज़्यादा न्यूट्रिएंट खींच लेता है। तो प्लांट को न्यूट्रिएंट नहीं मिलेगा, वीड सारा न्यूट्रिएंट ले लेगा तो मेरा प्लांट हेल्दी तो नहीं हो पाएगा, उसमें प्रोडक्शन अच्छा नहीं आ पाएगा। मेरा जो लास्टली जो मेरा क्या एम है कि मेरा अच्छा प्रोडक्शन आना, क्रॉप अच्छा उसका जो यील्ड हो वो अच्छा आना, तो वो अच्छा नहीं आ पाएगा ड्यू टू वीड, क्योंकि वीड क्या करेगा, उसका सारा न्यूट्रिएंट ले लेगा। इसलिए हमको वीड से क्या करना होगा, प्रोटेक्ट करना होगा। अब आपका छठा स्टेप आता है हार्वेस्टिंग। जब मेरा वीड से प्रोटेक्ट हो गया, प्लांट अब अच्छा हो गया, वीड से प्रोटेक्ट हो गया, मैच्योर हो चुका है, अब हम उसका क्या करेंगे, हार्वेस्टिंग कर लेंगे। हार्वेस्टिंग मतलब कटाई, खेत से काट के उसको फिर हम घर तक ले आएँगे। फिर हम क्या करेंगे, स्टोरेज, उसके बाद हम स्टोर कर लेंगे फॉर फ्यूचर यूज, बाद में यूज करने के लिए। तो यहाँ पर जितना भी आपने जो टॉपिक।